नमस्कार दोस्तों, welcome you all again to the most comprehensive and to the point lecture series on geography. अगले चार से पाँच लेक्चर में हम लोग बात करने की कोशिश करेंगे कोल के बारे में, जिसमें सबसे पहला लेक्चर डील करेगा कोल क्या होता है, इसके हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव को जानने की कोशिश करेंगे। हम कार्बोनिफेरस पीरियड के बारे में बात करेंगे, हम बात करेंगे कोल कितने टाइप का होता है, और इस तरीके से आगे बढ़ते हुए करंट क्राइसिस, करंट सिचुएशन और इन सब चीज़ों पे कवर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कोल के बारे में। ये तो आप सब जानते ही हो, ये वो चीज़ है जिसे ब्लैक गोल्ड कहा जाता है। और किसी भी डेवलपिंग कंट्री के लिए पावर जनरेशन कितना इंपॉर्टेंट होता है ये मुझे आपको बताने की ज़रूरत नहीं है। और साथ ही ऐसे डेवलपिंग नेशन जैसे कि भारत, जिसमें सेवेंटी परसेंट जो पावर जनरेशन है या पावर की नीड्स हैं वो फुलफिल की जाती हैं by the thermal power plants, और इन थर्मल पावर प्लांट्स को चलाने के लिए रॉ मटेरियल यूज़ किया जाता है कोल। तो कोल भारत के लिए कितना इंपॉर्टेंट है और क्यों इसे ब्लैक गोल्ड कहा जाता है, ये आप सब समझ चुके हो, ये मैं उम्मीद करता हूँ। इसके बाद अगला सवाल कि ये कहाँ पे पाया जाता है, तो they were found in the sedimentary strata और द सेडिमेंट्री रॉक्स। मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपने टाइप्स ऑफ रॉक्स जब मैंने आपको पढ़ाया था आपने वो लेक्चर पूरा देखा होगा, जहाँ पे हमने इग्नियस, सेडिमेंट्री, मेटामॉर्फिक रॉक के बारे में बात की थी। हमने बात की थी कि सेडिमेंट्री रॉक्स जो होती हैं वो स्ट्रेटिफाइड वर्जन में होती हैं, सॉइल की लेयर्स होती है, ये हम चीज़ देख चुके हैं। इसके बाद ये जो कोल होता है, व्हाट डज इट कंटेन, मतलब कि कोल के अंदर क्या-क्या चीज़ें होती हैं, ये आपसे पूछा भी जाता है। तो इसमें सबसे पहला ऑफकोर्स सी बात है कार्बन होता है। उसके बाद में it contains volatile matter, of course it contains certain moisture within itself and also it contains ash, और कभी-कभी in some cases it also contains sulphur and phosphorus. अब क्योंकि इतना इंपॉर्टेंट है तो we must know the reserves of the coal in India. तो फॉर अ टाइम बीइंग कुछ देर के लिए आप सिर्फ इतना समझ लीजिए कि कोल के जो रिजर्व्स हैं they are six times more than the oil and petroleum reserves. Now as we have already seen some basic components about the coal, let's get into the historical perspective. अब इस हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव में हम लोग बेसिकली दोस्तों देखने की कोशिश करेंगे कि कोल का formation कब स्टार्ट हुआ। इसी के साथ साथ हम यहाँ पे देखने की कोशिश करेंगे about the different time periods, जिसमें सबसे पहला हम लोग कार्बोनिफेरस पीरियड के बारे में पढ़ेंगे। मगर कार्बोनिफेरस पीरियड के भी पहले मैं चाहता हूँ कि आप मेरे साथ पढ़ो पेलियोजोइक एरा। अब ये पेलियोजोइक एरा जो है इसको हम लोग क्यों पढ़ रहे हैं, क्योंकि ये बात तो आप जानते हो, वरना आज जान जाओगे कि कोल का जो formation है वो कार्बोनिफेरस पीरियड में चालू हुआ था। मगर एक्चुअली में जो ये पेलियोजोइक एरा होता है ना, इसमें टाइम को डिवाइड किया हुआ है बहुत अलग-अलग तरीके से, जिसमें ऑर्डोविसियन, फिर सिलुविरियन, के बाद में डेवोनियन, फिर कार्बोनिफेरस और फिर फाइनली पर्मियन।
अब ध्यान ये रखना है आपको कि जब हम ये जियोलॉजिकल टाइम स्केल पढ़ते हैं ना दोस्तों, जिसमें हम लोग आर्कियन फॉर्मेशंस पढ़ते हैं, जिसको एजोइक, जिसमें कोई भी लाइफ, कोई भी फॉसिल नहीं मिलता, प्री कैम्ब्रियन एज बोलते हैं जिसको, उसके बाद हमने धारवाड़ सिस्टम पढ़ा हुआ है, उसके बाद में हमने विंध्यान सिस्टम पढ़ा हुआ है, कुदप्पा सिस्टम पढ़ा हुआ है जिसको पुराना ग्रुप बोलते हैं। इस तरीके से हम लोग जियोलॉजिकल टाइम स्केल को पढ़ते हैं। इंपॉर्टेंट ये नहीं है, ये तो आप पढ़ ही लोगे। मैं आपको ये बताना चाह रहा था कि अगर कोल के हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव की बात चले तो आपको सबसे पहले क्या ध्यान आना चाहिए, आपको ध्यान आना चाहिए पेलियोजोइक ग्रुप। पेलियोजोइक ग्रुप क्यों याद आना चाहिए? क्योंकि इस पेलियोजोइक ग्रुप में फर्दर कुछ डिविजन्स किए हैं पीरियड में, जैसे ऑर्डोविशियन, सिलुविरियन, डेवोनियन, कार्बोनिफेरस और पर्मियन। अब ये जो कार्बोनिफेरियस और पर्मियन टाइम पीरियड है, इस टाइम पीरियड में एक्चुअली formation होना शुरू हुआ था हमारे कोल का। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट हमने यहाँ से नोटिस किया। फिर से रिपीट करता हूँ, पोस्ट कार्बोनिफेरस या यूँ कहूँ कार्बोनिफेरस और पर्मियन पीरियड में कोल का formation होना चालू हुआ था। And so this was the period also when the Pangaea was broken and Tethys sea came into existence. ऐसा भी करके यूपीएससी आपसे अलग-अलग तरीके से पूछ सकती है, तो आपको ध्यान रखना है कि यही वो टाइम पीरियड है व्हेन पेंजिया वाज ब्रोकन। और जिस तरीके से हम जानते हैं पेंजिया और पेंथालसा एक लैंड फॉर्म था पूरा बड़ा और एक पूरा सी था, उसके टूटने के बाद हमारा टेथिस सी बन जाता है। तो चलिए पेलियोजोइक के बाद में जो अगला एरा आएगा वो आएगा हमारा मीसोजोइक का। तो जिस तरीके से मैंने बताया लेटर पेलियोजोइक पीरियड में हमारा कार्बन formation चालू हुआ और सबसे अच्छा जो कार्बन है वो हमें मिलता है मीसोजोइक एरा में, या मैं यूँ कहूँ गोंडवाना सिस्टम में। तो ये जो गोंडवाना सिस्टम है ये एक्चुअल में मीसोजोइक एरा से बिलोंग करता है। तो अब आपका सवाल ये भी हो सकता है कि ऐसा क्यों हुआ कि पेलियोजोइक में बहुत अच्छा कोल नहीं मिलता, आपने ऐसा क्यों नहीं बोला? क्योंकि कोल जितने टाइम तक ज़मीन के नीचे हाई प्रेशर हाई टेम्परेचर पे रहता है उतना ही बढ़िया कोल हो जाता है। तो मीसोजोइक एरिया में इस कारण से गोंडवाना सिस्टम अवेलेबल है और यहाँ पे हमें सबसे बेहतरीन कोल मिलता है। अब इसका अगर टाइम पीरियड मैं आपको बताना चाहूँ तो कार्बोनिफेरस पीरियड की जो एज है it was 350 million years ago. तो इसको आप अगर याद रखना चाहो तो मैं सिर्फ 350 एम वाई ए लिख देता हूँ आप लोगों के लिए और यहाँ पे एरो बना देता हूँ। The name Carboniferous refers to coal bearing strata, इसको आप ध्यान रखेंगे। इसके बाद में एक चीज़ और समझी जा सकती है यहाँ से कि ऐसा क्या होता है कि over the period of time जो हमारा कोल है वो और ज़्यादा बेहतर होता जाता है। जब हम पढ़ेंगे तो आप देखना सबसे पहली स्टेज जो होती है वो होती है PEAT. ये जो PEAT होता है बिल्कुल लो क्वालिटी का कोल होता है। फिर आता है दूसरी स्टेज में हमारा LIGNITE. अभी जब हम पढ़ेंगे तो आपको देखने को मिलेगा कि जो LIGNITE होता है वो PEAT से थोड़ा अच्छा होता है। उसके बाद में हमारा आएगा सब BITUMINOUS, सब BITUMINOUS LIGNITE से अच्छा होता है। फिर आएगा हमारा BITUMINOUS, BITUMINOUS सब BITUMINOUS से अच्छा होता है। सबसे बेहतरीन कोल होता है ANTHRACITE, ये अभी आप देखने वाले हो।
अब यहाँ पे आपको ये चीज ध्यान रखनी है कि ये जो अच्छा कोल होते जा रहा है ये क्यों हो रहा है, बिकॉज जो अमाउंट है किसका, ऑक्सीजन का, जो अमाउंट है नाइट्रोजन का, जो अमाउंट है मॉइस्चर का, वो कम होते जा रहा है। क्योंकि यूपीएससी आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि बताओ over the period of time क्या कार्बन का प्रपोर्शन बढ़ने लग जाता है? नहीं। मतलब कि अगर ये मैटर है हमारा, क्लियर, इसमें पहले इतना कार्बन था और इतने बाकी के मॉइस्चर, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन थे, तो एक्चुअली में कार्बन का परसेंटेज इसमें नहीं बढ़ रहा है, कार्बन तो उतना ही है, मगर क्योंकि इनका परसेंटेज कम होते जाएगा या प्रपोर्शन कम होते जाएगा ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और मॉइस्चर का, तो हमारे कार्बन का प्रपोर्शन इस मैटर में बढ़ता जाएगा और वो कोल उतना ही अच्छा होता जाएगा। तो जितनी ज़्यादा डेप्थ, जितना ज़्यादा प्रेशर, जितनी ज़्यादा हीट, उतना बेटर कार्बन कंटेंट। ये आपने समझ लिया। अब बात करते हैं इसके formation के बारे में कि ये कैसे फॉर्म होता है। जैसे कि आप फर्स्ट स्टेज पे पी एट के यहाँ पे देख पा रहे हो, यहाँ पे आपको क्या देखने को मिल रहा है दोस्तों, यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है डेड प्लांट्स बहुत सारे, है ना, जो डीके हो रहे हैं, तो डिकेइंग की प्रोसेस भी शुरू हो गई होगी, आपको नहीं लगता? और साथ ही साथ आपको ऐसा नहीं लगता कि एक स्वैम्पी एरिया दिखाया हुआ है, एक दलदल टाइप का एरिया आपको, है ना, क्योंकि स्वैम्पी एरिया जो रहता है वो बहुत फेवरेबल सिचुएशन रहती है coal formation की। अब यहाँ पे क्या होता है, ये सब चीजें डिके होना शुरू होती हैं और ये दो साल चार साल नहीं, मिलियंस ऑफ ईयर्स लगते हैं कोल बनने में, क्लियर। तो जो टॉप लेयर का वेट होता है ये पानी और डर्ट के साथ पूरा पैक हो जाता है और लोअर लेयर्स में प्लांट मैटर बनना शुरू होता है। जब हीट और प्रेशर बनता है निचले स्तर पे, तो केमिकल और फिजिकल चेंजेस होते हैं प्लांट की लेयर्स में, जिस कारण से जो ऑक्सीजन है वो बाहर निकलने लगती है और कार्बन रिच डिपॉजिट्स नीचे बच जाते हैं। इसीलिए जितना ज़्यादा प्रेशर, जितना ज़्यादा टेम्परेचर होगा, वैसे वैसे ऑक्सीजन बाहर आती जाएगी और नीचे कार्बन डिपॉजिट्स और ज़्यादा कठोर होता जाएगा। और इस तरीके से क्लासिफिकेशन होता है LIGNITE, BITUMINOUS COAL और ANTHRACITE के बीच में। अब कोल में कौन-कौन सी गैसेस मिलती हैं, ये अगर हमसे कोई पूछे तो हाइड्रोजन मिलती है, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, ऐश और सल्फर। साथ ही साथ कभी-कभी इसमें क्लोरीन और सोडियम भी मिलता है, क्लियर, क्लोरीन और सोडियम। अब थोड़ी सी चर्चा करते हैं टाइप्स ऑफ कोल में। सबसे पहले PEAT, जो कि सबसे हल्का टाइप का कोल होता है। ये जो PEAT कोल होता है इसमें बहुत ज़्यादा इंप्योरिटीज होती हैं, या मैं यूं कह दूं सिर्फ 40 से 50% इसमें कार्बन कंटेंट होता है या कार्बन परसेंटेज। समझ रहे हो आप कितना लो क्वालिटी का कोल होता है। इसीलिए इसमें ऐश बहुत ज़्यादा निकलती है और इसीलिए सबसे ज़्यादा नुकसानदायक भी होता है। क्यों? क्योंकि स्मोक प्रोड्यूस करेगा, है ना। स्मॉल स्मॉल पार्टिकल्स के ऐश जो कि हमारे बॉडी में जा सकते हैं, हमारे एग्रीकल्चर को ख़राब कर सकते हैं, जो कि करते हैं। तो ये फर्स्ट स्टेज थी।
अब ये जो होता है PEAT, ये ध्यान रखना, ये बिल्कुल ब्राउन कलर का होता है, ठीक है दोस्तों, मैं आपको दिखा भी देता हूँ। ये अगर आप देखोगे तो ये PEAT है, ठीक है, ये अगर आप देखोगे तो आपको LIGNITE दिखेगा, है ना। और PEAT को अगर आप देखोगे तो इतना हल्का रहता है ये कि इसको अगर दबाओगे आप तो ये पूरा ऐसे टूट जाएगा, बिखर जाएगा, दिख रहा है आपको। वहीं सबसे अच्छा कोल जो होता है वो कौन सा होता है हमारा, ANTHRACITE। इसको देखो, इसको आप देखोगे तो लस्टर टाइप का दिखेगा, चमकता हुआ और एकदम रिजिड, ऐसे टूटेगा नहीं है। वहीं आप LIGNITE को देखोगे तो ये भी टूट जाता है, दिख रहा है आपको बिखरा हुआ। वहीं BITUMINOUS को देखोगे तो BITUMINOUS अगेन अच्छी क्वालिटी का है, ANTHRACITE से थोड़ा सा कमजोर है मगर LIGNITE से अच्छा है। तो इस तरीके से भी आप इसको याद रख सकते थे। खैर, अब यहाँ पे जो LIGNITE होता है ये भी होता तो ब्राउन ही है, ब्राउन कोल, मगर ये थोड़ा सख्त होता है, क्लियर, और डार्क ब्राउन होता है। ये जो PEAT है ये बहुत लाइट ब्राउन होता है। इसमें भी जो कार्बन का परसेंटेज होता है वो PEAT से थोड़ा सा ज्यादा होता है, that is about 40 to 55%, clear. Moisture content दिख ही रहा है आपको ओवर 35%, और स्पॉन्टेनियस कंबशन होने में का इसमें हमें खतरा रहता है। इसके बाद आती है बात BITUMINOUS कोल की, राइट। इसमें BITUMINOUS और सब BITUMINOUS में हम लोग ज़्यादा डिफरेंशिएशन नहीं करेंगे, हम सीधे BITUMINOUS कोल पढ़ेंगे। BITUMINOUS कोल जो होता है ये भी सॉफ्ट कोल होता है, बहुत ज़्यादा सख्त नहीं होता ANTHRACITE जितना, मगर हाँ इसमें जो कार्बन कंटेंट होता है वो 40 टू 80% होता है, डेंस होता है, थोड़ा कॉम्पैक्ट होता है, ब्लैक इन कलर होता है, ठीक है, ये आपको दिख भी रहा होगा ब्लैक इन कलर। इसी के साथ जो इसकी कैलोरीफिक वैल्यू बहुत हाई होती है कार्बन कंटेंट ज़्यादा होने के कारण, और कोक और गैस बनाने में इसका यूज़ किया जाता है। इसके बाद में आता है हमारा ANTHRACITE, the best quality, best, clear. Ignite बहुत धीरे धीरे होता है, है ना, फ्लेम ब्लू होती है, जो पॉल्यूटेंट्स होते हैं वो बहुत कम होते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे एलपीजी, सेमी मेटेलिक लस्टर जैसा दिखने को मिलता है। ये सिर्फ जम्मू एंड कश्मीर रीजन में हमारे यहाँ पे पाया जाता है, वो भी बहुत ही कम क्वांटिटी में, मतलब कि हमारे यहाँ पे गुड क्वालिटी कोल बहुत कम है। ये चीज़ आपने यहाँ से जानने को मिली। इस चीज़ को इस डायग्राम से भी याद रखा जा सकता है। जैसा आप देखोगे PEAT दिख रहा है आपको, है ना, ये बिल्कुल लाइट ब्राउन होता है, ये आपको LIGNITE दिख रहा है, ये आपको डार्क ब्राउन दिखेगा, और जैसे जैसे आप बढ़ोगे एकदम आखिरी में आपको ANTHRACITE मिल जाएगा। इसी के साथ आप देखोगे तो यहाँ पे आपको प्लांट शोकेस किए हुए हैं कि जब इनका डिकम्पोजिशन शुरू होगा तो धीरे-धीरे ये नीचे जाते जाएंगे, और जब ये एकदम यहाँ पे नीचे जो कोल मिलता है, देखो ना आप हाइट भी डिफरेंस है, ये जो कोल है यहीं पे मिल गया, मगर ANTHRACITE देखो कितनी जाके नीचे मिला। तो जितना ज़्यादा नीचे होगा उतना ज़्यादा प्रेशर, उतना ज़्यादा टेम्परेचर, इस कारण से अच्छा होता है। तो ये आपने देखा कोल का हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव, आपने देखा coal formation किस तरीके से होता है, आपने कोल की प्रॉपर्टीज के बारे में देखा, आपने टाइप्स ऑफ कोल के बारे में देखा। उम्मीद करता हूँ इस लेक्चर में आपको बहुत सारी चीज़ें सिखा पाया हूँ, समझा पाया हूँ। अगर हाँ, कमेंट में जरूर बताना। Also do share with your friends, might they also need and like if you share with them. In the end, keep shining, have a good day and stay tuned with me for the future lectures.